जी दोस्तों, कैसे आप लोग? मेरा नाम है राइडन और आज आपके लिए लेके आया है Mushoku Tensei Jobless Reincarnation के मांगा के चैप्टर 56 का एक्सप्लेनेशन। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा और हमें कमेंट्स बताएगा कि आप और क्या क्या हमारे चैनल पर देखना चाहेंगे। इसी के साथ साथ हमारे चैनल पर बाकी वीडियो चेकआउट करना ना भूलिएगा और तो और हमारा ऑफिशियल Instagram अकाउंट भी लाइव है तो प्लीज़ हमें फॉलो करिएगा। अब चलते हैं वीडियो पे।
Big Bash on the beat.
जी दोस्तों, चैप्टर नंबर 56, 55 की नियरली बात स्टार्ट होता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि अब लड़कियों ने रूडियस को घेर लिया है। ये सब लड़कियाँ रूडियस को घेरने के बाद उस पर एरियल की पैंटी चुराने के इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं। रूडियस इस टाइम पे सोच रहा होता है कि वो जानता है कि वो एक परवर्ट है, लेकिन ये लड़कियाँ उसे अपने डिफेंस में कुछ कहने ही नहीं दे रही हैं। यहाँ पे इनकी डॉम की हेड, जो एक गोरिल्ला है, उसका नाम मुझे याद नहीं, आके रूडियस को ले जा रही होती है उसे पनिश करने के लिए। लेकिन तभी फिट्स आके उन्हें रुकने के लिए कहता है। फिट्स उन्हें एक्सप्लेन करता है कि कैसे वो एरियल कपड़े धो रहा था और उसने एक्सीडेंटली कुछ कपड़े गिरा दिए थे जो रूडियस ने उठा लिए, लेकिन उसके बावजूद भी एक गोरिल्ला टीचर रूडियस को पनिश करना चाहती है। इस पॉइंट पे फिट्स अपनी वॉन्ड निकाल के उसे धमका के बोलता है कि अगर वो रूडियस को नहीं छोड़ेगी तो यहाँ से जो कोई भी जाएगा लंगड़ा के जाएगा। फिट्स की धमकी सुनने के बाद ये गोरिल्ला टीचर रूडियस को छोड़ देती है, बोलते हुए कि वो इस बार उसे छोड़ रही है लेकिन अगली बार नहीं छोड़ेगी। फिर यहाँ पे हमें फिट्स से उस गोरिल्ला टीचर का नाम पता चलता है और इसका नाम है गोरियार्डे। फिट्स फिर रूडियस से माफ़ी मांगता है, बोलते हुए कि उसकी वजह से वो इस सब झमेले में फंस गया। इसके बाद रूडियस फिट्स से पूछता है कि गोरियार्डे सान कौन से रूल्स के बारे में बात कर रही थी, तो फिट्स रूडियस को बताता है कि ये एक छोटा मोटा रूल है कि लड़के रात होने के बाद गर्ल्स डॉम के थ्रू बॉयज़ डॉम में नहीं जा सकते और उन लोगों को गर्ल्स डॉम के पीछे से लंबा रास्ता लेके जाना पड़ेगा। इसके बाद रूडियस भी फिट्स का शुक्रिया अदा करता है उसे बचाने के लिए। फिट्स फिर रूडियस को बाय बोल के वहाँ से चला जाता है। इस पॉइंट पर रूडियस अपना आप सोच रहा होता है कि इसके बाद रूडियस सोच रहा होता है कि कैसे एंट्रेंस एग्जाम के दिन रूडियस आने के बावजूद भी फिट्स ने उस बात का बुरा नहीं माना और अभी भी फिट्स ने अपना कैरेक्टर दांव पर लगा के रूडियस को बचाया है और कि कैसे वो सही में एक बड़े दिल का इंसान है। तो रूडियस डिसाइड करता है कि वो अब से फिट्स की प्रॉपरली रिस्पेक्ट करेगा और उसे सेनपाई बुलाएगा। इसके बाद हम देखते हैं कि अगले दिन रूडियस जानवा के साथ बैठ के लंच कर रहा है, लेकिन तभी उन्हें पीछे से एक लड़की की आवाज़ आती है। जब वो लोग पीछे मुड़ के देखते हैं, एक बड़े लंड का छोटा इंसान लूकस नोटोस ग्रे रैट कुछ लड़कियों के साथ उनकी तरफ आ रहा होता है। लूकस और रूडियस की आंखें जब मिलती हैं, लूकस रूडियस को पहचान लेता है और तभी रूडियस अपने आप को प्रॉपरली इंट्रोड्यूस करता है। रूडियस का इंट्रोडक्शन सुनने पे वो रूडियस कहता है कि फिट्स ने लूकस को रूडियस के बारे में बताया था। लूकस फिर कहता है कि उसने सुना था कि कैसे रूडियस गर्ल्स डॉम के सामने थोड़ी बहुत दिक्कतें खड़ी कर रहा था। लूकस का नाम सुनने पे रूडियस को याद आता है कि कैसे नोटोस पॉल की फैमिली हुआ करती थी, लेकिन फिर उन्होंने उसे निकाल दिया था। तो एक तरीके से लूकस रूडियस का कज़न है। इसके बाद जानोबा रूडियस को बताता है कि लूकस प्रिंसेस एरियल के दो एस्कॉर्ट्स में से एक है। रूडियस फिर जानोबा से प्रिंसेस एरियल के बारे में और पूछता है और जानोबा बताता है कि कैसे आशुरा किंगडम में सिंहासन पर बैठने की जंग हारने के बाद princess Ariel Ranoa magic academy आ गई पढ़ाई का बहाना मार के अपनी जान बचाने के लिए। और लूकस जो नोटस फैमिली का सेकंड बेटा है, उसे स्पेशल स्पोर्ट्समैनशिप ट्रेनिंग दी गई थी बहुत ही छोटे से, और तो और उसे प्रिंसेस को असाइन करा गया था एज अ गार्डियन। और जहाँ तक फिट्स की बात आती है, कोई भी उसके बारे में कुछ भी नहीं जानता, लोगों को ये भी नहीं पता कि उसका मास्टर कौन था या फिर वो कहाँ पे पैदा हुआ था। लेकिन उसके मैजिकल टैलेंट्स की वजह से उसे बहुत ही एडमिरेशन और फियर के साथ ट्रीट करा जाता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि रूडियस लाइब्रेरी में बैठ के अपनी रिसर्च कंडक्ट कर रहा है, जब ही फिट्स उसके पीछे से आता है और पूछता है कि क्या वो उसके बगल में बैठ सकता है कि नहीं। रूडियस खुशी खुशी हाँ करता है, जिसके बाद वो दोनों एक साथ बैठ के बात करने लगते हैं। रूडियस फिट्स को अपनी रिसर्च दिखाता है और फिट्स काफ़ी इंप्रेस होता है रूडियस की रिसर्च के साथ, लेकिन रूडियस के दिमाग कहीं और ही जा रहा होता है। रूडियस फिर फिट्स को ये बताता है कि इस दुनिया में छोटे मोटे टेलीपोर्टेशन इंसिडेंट्स काफ़ी कॉमन थे, लेकिन इतना लार्ज स्केल पे कभी भी ऐसा टेलीपोर्टेशन इंसिडेंट नहीं हुआ था। रूडियस फिर नोटिस करता है कि फिट्स भी टेलीपोर्टेशन इंसिडेंट के बारे में रिसर्च कर रहा है और वो उससे पूछता है कि क्या वो प्रिंसेस एरियल के लिए रिसर्च कर रहा है कि नहीं। फिट्स फिर रूडियस को बताता है कि वो ये रिसर्च प्रिंसेस के लिए नहीं कर रहा है, लेकिन उसके जान पहचान वाला एक इंसान भी इस टेलीपोर्टेशन इंसिडेंट में गायब हो गया था। इसके बाद दोनों थोड़ी देर बात करते हैं, जिस पॉइंट पे फिट्स रूडियस को बोलता है कि क्या वो उसकी मदद कर सकता है टेलीपोर्टेशन इंसिडेंट को रिसर्च करने में, और हमारा चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है।
पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा और हमें कमेंट में बताएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। इसी के साथ साथ हमारे चैनल पर बाकी वीडियो चेक करना ना भूलिएगा और तो और हमारा ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट भी लाइव है तो प्लीज़ हमें फॉलो करिएगा और मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।